टाटा बनाएगा iPhone. जी हाँ दोस्तों, ताइवानी सप्लायर विस्ट्रॉन कॉर्प के साथ डील फाइनल हुई तो टाटा iPhone बनाने वाली पहली भारतीय कंपनी बन जाएगा। टाटा ग्रुप भारत में एक इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग जॉइंट वेंचर स्थापित करने के लिए एप्पल के ताइवानी सप्लायर विस्ट्रॉन कॉर्प के साथ बात कर रही है। ये जॉइंट वेंचर भारत में iPhone असेंबल करेगा। टाटा इसके ज़रिए टेक्नोलॉजी मैन्युफैक्चरिंग में एक ताकत बनना चाहता है। यदि यह डील सफल होती है तो यह टाटा को iPhone बनाने वाली पहली भारतीय कंपनी बना देगा। अभी भारत और चीन में विस्ट्रॉन और फॉक्सकॉन कंपनी iPhone असेंबल करती है। कुछ मीडिया रिपोर्ट की माने तो उन्होंने ये दावा किया है कि अगर भारतीय कंपनी iPhone बनाना शुरू कर देती है तो इससे चीन को कड़ी टक्कर मिलेगी। चीन के इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग में डोमिनेंस को कोविड लॉकडाउन और अमेरिका के साथ राजनीतिक तनाव ने खतरे में डाल दिया है। बढ़ते भू राजनीतिक जोखिमों के समय पर चीन पर अपनी निर्भरता कम करने के लिए एप्पल iPhone मैन्युफैक्चरिंग के लिए अकेले चीन पर डिपेंडेंट नहीं रहना चाहता है। डील डील को भी फाइनल करना बाकी है। डील का स्ट्रक्चर और डिटेल्स जैसे कि शेयर होल्डिंग को अंतिम रूप दिया जाना बाकी है। इस मामले में जुड़े हुए लोगों में से एक ने कहा है कि iPhone मैन्युफैक्चरिंग के लिए विस्ट्रॉन के इंडिया ऑपरेशन में टाटा या तो इक्विटी खरीद सकती है या फिर वो कंपनी एक नया असेंबली प्लांट लगा सकती है या फिर इन दोनों को भी एग्जीक्यूट किया जा सकता है। एप्पल उन क्षेत्रों में से है जो स्थानीय कंपनियों के साथ काम करने के लिए जाना जाता है, जहां पर उन्हें मैन्युफैक्चरिंग बेस स्थापित करना है। यानी कि एप्पल को जिस देश में मैन्युफैक्चरिंग प्लांट स्थापित करना है, उस देश की निजी कंपनी यानी कि वहाँ की जो जानी मानी कंपनियाँ होती है, उससे काम करने के लिए वह जाने जाते हैं। iPhone मैन्युफैक्चरिंग को पाँच गुना बढ़ाने का लक्ष्य है। जी हाँ दोस्तों, उन लोगों में से एक ने कहा है कि नए वेंचर का लक्ष्य भारत में विस्ट्रॉन के निर्मित iPhone की संख्या को पाँच गुना तक बढ़ाना है। अगर ये पार्टनरशिप होती है तो केवल iPhone मैन्युफैक्चरिंग तक सीमित नहीं रहेगी, स्मार्टफोन से भी आगे इस मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस को ले जाया जाएगा। टाटा ग्रुप के चेयरमैन नटराजन चंद्रशेखर ने कहा है कि इलेक्ट्रॉनिक्स और हाईटेक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी के लिए यहाँ पर प्रमुख फोकस है। जी हाँ दोस्तों, घाटे से जूझ रहे विस्ट्रॉन को मिलेगा मजबूत पार्टनर, यानी कि सॉफ्टवेयर, स्टील और कार जैसे सेक्टर में टाटा ग्रुप का ज़्यादातर बिजनेस है, लेकिन उसने साउथ इंडिया में iPhone के चेसिस के कंपोनेंट का निर्माण शुरू कर स्मार्टफोन सप्लाई चेन में शुरुआती कदम उठाए हैं। घाटे से जूझ रहे विस्ट्रॉन के भारतीय व्यवसाय को टाटा का एक मजबूत और लोकल पार्टनर मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, विस्ट्रॉन ने 2017 में भारत में iPhone बनाना शुरू किया था। ताइपे स्थित कंपनी वर्तमान में कर्नाटक में अपने प्लांट में आईफोन्स को असेंबल करती है, लेकिन iPhone का सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन चीन में होता है। एप्पल फॉक्सकॉन, विस्ट्रॉन और पेगाट्रॉन जैसी अपने कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चर को पार्ट सप्लाई करती है और फिर वो मैन्युफैक्चरर इसे असेंबल कर iPhone तैयार करते हैं। यानी कि जो एप्पल फॉक्सकॉन, विस्ट्रॉन और पेगाट्रॉन ऐसी बड़ी कंपनियाँ हैं, वो एप्पल के जो भी iPhone में पार्ट्स होते हैं वो बनाती है और फिर वो अपने कॉन्ट्रैक्ट किए गए मैन्युफैक्चरर्स यानी कि जो दूसरे देश में होते हैं उनको सिर्फ पार्ट्स भेजती है और वो वहाँ पर जाकर असेंबल कर देते हैं और इससे iPhone तैयार होता है। जी हाँ दोस्तों, एप्पल ने 2017 में iPhone एसई के साथ भारत में अपने iPhone मैन्युफैक्चरिंग की शुरुआत की थी। इसीलिए अगर ये डील टाटा को मिलती है तो वो इसमें बहुत ही अच्छा कर सकते हैं, क्योंकि वो बहुत ही बड़ी कंपनी है और इसमें ज़्यादा इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं और अपने दूसरे सेक्टर्स की मदद लेकर वो इसे और भी आगे बढ़ा सकते हैं और चीन के मुंह पर जोरदार तमाचा लगा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।